तो आखिरकार बड़े ही ज़्यादा लंबे इंतज़ार के बाद, तकरीबन दो से तीन साल के लंबे इंतज़ार के बाद Xiaomi ने अपना पहला flagship डिवाइस लॉन्च कर दिया है इंडिया में ऑफिशियली, जो कि है Mi 10। जी हाँ, तो हम इसका आज कंपैरिजन करेंगे OnePlus 8 Pro से, जो कि एक और flagship डिवाइस है OnePlus की तरफ से आने वाला। तो चलिए देखते हैं, दोनों का कंपेयर करते हैं और देखते हैं कौन सा फ़ोन किस रेंज में बेटर निकलता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Mi 10 की डिस्प्ले की। तो यहाँ पर आपको 6.67 इंचेस का 3D curved E3 AMOLED display मिल जाता है, जहाँ पर आपको एक पंच होल मिलती है। इसका जो रेजोल्यूशन है वो है full H D plus, aspect ratio nineteen point five is to nine का है और body to screen to body ratio है 92.4% का। ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा है, हज़ार निट्स के ऊपर है। इसकी अगर मैं प्रॉपर बताऊं 1120 निट्स की पीक ब्राइटनेस है। और यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, कलर गेमट भी मिल जाएगा, S R G B, D C I P three, auto hundred percent S R G B, hundred percent D C I P three, hundred percent N T S C. अगर वहीं दूसरी तरफ देखें वन प्लस में, तो यहाँ पर आपको क्वाड एच डी डिस्प्ले मिलती है पंच होल के साथ। जी हाँ, यहाँ पर आपको एक चीज़ बता दूँ, वन प्लस में आपको क्वाड एच डी डिस्प्ले मिलती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़ा एडवांटेज है वन प्लस के पास। बाकी अगर हम स्क्रीन साइज़ देखें 6.78 की है, थोड़ी सी ही डिफरेंस है, ज़्यादा नहीं है साइज़ में, बट यहाँ पर आपको डेफिनेटली एमोलेड की स्क्रीन मिल जाती है। यहाँ पर आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन दोनों में ही मिल जाएगा, S R G B display और पी थ्री दोनों ही मिल जाएगा। बट अगर मैं ओवरऑल डिस्प्ले की बात करूँ ना, तो Mi 10 का डिस्प्ले थोड़ा सा बेटर रहेगा। वो इसलिए क्योंकि उसमें ई थ्री एमोलेड डिस्प्ले है, उसमें आपको कई ज़्यादा ऑप्शन मिलते हैं, कलर गेमेट, और उसके अलावा भी वन प्लस के पास एक एडवांटेज है कि उसमें क्वाड एच डी डिस्प्ले है। वैसे मैं आपको बताऊं, in actual quad H D display का इतना यूज़ नहीं है, तो अगर आप एक्चुअली में देखें तो Mi 10 डिस्प्ले के मामले में काफ़ी ज़्यादा बेटर निकलता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Mi 10 के कैमरा की। तो यहाँ पर आपको जैसा सुना ही होगा आपने, 108 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है Mi 10 में। तो यहाँ पर आपको प्राइमरी जो सेंसर मिलता है वो 108 मेगापिक्सल का होता है। प्रॉपर 108 मेगापिक्सल का नहीं है, बट ये पूरा सॉफ्टवेयर के थ्रू आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा दे देते हैं। तो चलिए इसकी स्पेसिफिकेशन देखते हैं। काफ़ी ज़्यादा बड़ा लार्ज सेंसर है, 1.33 इंचेस का, काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, और O I S, E I S दोनों ही प्रेजेंट है। Four in one super pixel का यूज़ किया गया है, और जो अपर्चर साइज़ है वो भी काफ़ी अच्छा है, 1.69 का। और जो सेकंड कैमरा है वो है 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल, जहां पर आपको 123 डिग्री का फील्ड ऑफ व्यू मिल जाएगा। अपर्चर साइज है 2.4 अपर्चर का। 2 मेगापिक्सल का कैमरा है जिसका अपर्चर है 2.4 अपर्चर का। और एक और जो कैमरा है 2 मेगापिक्सल का, जो कि मैक्रो लेंस है 2.4 अपर्चर के साथ। तो अगर हम कैमरे में फंक्शंस की बात करें तो कैमरे में आपको काफ़ी ज़्यादा फंक्शन है, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, नाइट मोड से लेकर आपके ब्लर बैकग्राउंड का, लाइव ब्लर, सारे टाइप के ऑप्शन मिल जाएंगे। बट यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ ये मिल रही है कि यहाँ पर कुछ ही फ़ोन है जो 8K तक रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। जी हाँ, आप इसमें 8K तक रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और 4K में भी आप डेफिनेटली कर सकते हैं 60 फ्रेम तक। सुपर स्लो मोशन भी है और बाकी सारी चीज़ें हैं जो आपको इस टाइम पे लेटेस्ट किसी flagship डिवाइस में मिलती हैं। और यहाँ पर आप लाइव काफ़ी अच्छे से एक्सपोजर कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप मैनुअली कैमरा चलाने की कोशिश करते हैं या करते हैं, आप फोटोग्राफी अच्छा लेना पसंद करते हैं तो डेफिनेटली आपको Mi 10 एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल जाता है। वहीं अगर हम दूसरी तरफ देखें OnePlus 8 Pro में, तो यहाँ पर आपको चार कैमरा मिल जाते हैं सेम, बट यहाँ पर आपको जो सेंसर मिलता है वो मिलता है सोनी का I M X six eight nine का, जहाँ पर आपको मेगापिक्सल काउंट है 48 और यहाँ पर भी four in one pixel technology का यूज़ किया गया है। और यहाँ पर भी O I S, E I S दोनों ही प्रेजेंट है, बस इसका जो अपर्चर साइज़ है 1.78 का है, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा है अगर हम कंपेयर करें Mi 10 से। तो Mi 10 में थोड़ा सा अपर्चर साइज़ मेन कैमरे में थोड़ा सा अच्छा है। और वन प्लस में जो टेलीफोटो लेंस है वो है 8 मेगापिक्सल का, ओ I S इसमें भी दिया गया है, बट ये बात ध्यान देने की है Mi 10 में ऐसा कुछ नहीं दिया गया है उसके अदर कैमरा में। और यहाँ पर आपको वन प्लस में वाइड एंगल लेंस है, वो भी 48 मेगापिक्सल का है, जिसमें आपको फील्ड ऑफ व्यू 120 डिग्री का मिलता है, मतलब 120 डिग्री तक के आप फोटो का कैप्चर कर सकते हैं। अपर्चर साइज है 2.2 का। और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, एलईडी फ्लैश से लेकर सारी चीज़ें। और यहाँ पर वन प्लस में आपको जो लास्ट कैमरा, चौथा कैमरा मिलता है वो ही है डेप्थ इफेक्ट के लिए, जिसको कलर फिल्टर लेंस कहता है, वन प्लस पाँच मेगापिक्सल का 2.4 अपर्चर के साथ। और यहाँ पर भी आपको सारे टाइप के ऑप्शन मिल जाते हैं ऑटो फोकस में, P D F, L A F और सी ए एफ। और वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पर आपको सिर्फ फोर के तक मिलती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और बाकी सारी चीज़ें मिल जाती हैं, अल्ट्रा शूट, एच डी आर वगैरह वगैरह, थ्री डी ऑडियो भी मिल जाती है। मेन कैमराओं की बात करें तो डेफिनेटली आपको जो फंक्शंस हैं वो Mi 10 में थोड़े से बेटर मिलते हैं, जहाँ पर आपको एट के तक वीडियो रिकॉर्डिंग मिलती है, मैनुअल एक्सपोजर कंट्रोल करने के लिए मिलता है, जो कि आपको वन प्लस में ही मिलता है, बट जो Mi 10 का है वो थोड़ा सा लेटेस्ट है और थोड़ा सा एडवांस है। और रही बात वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो डेफिनेटली आपको Mi 10 थोड़ा सा बेटर ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको Mi 10 में काफ़ी अच्छी सेल्फी मिल जाती है, जहाँ पर आपको 20 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है सिंगल, जहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा फील्ड ऑफ व्यू मिल जाता है सेल्फी के हिसाब से 78.8 डिग्री का फील्ड ऑफ व्यू। और यहाँ पर भी आपको सारे ऑप्शन है, ए आई ब्यूटी का, A I featured, A I makeup, सारे टाइप के, बट यहाँ पर आप टेन एटी पी तक ही रिकॉर्ड कर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। और वहीं वन प्लस का जो सेल्फी कैमरा वो मुझे थोड़ा सा बेटर लग रहा है in terms of E I S. जी हाँ, यहाँ पर आपको वन प्लस में सोनी का I M X four seven one का कैमरा मिल जाता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी के लिए, बट यहाँ पर आपको ई आई एस भी दिया गया है। ऑटो फोकस फिक्स्ड है और जो अपर्चर साइज है 2.45 का है। और यहाँ पर भी आप टेन एटी पी में रिकॉर्ड कर सकते हैं, बट flagship है दोनों ही फ़ोन, बट यहाँ पर आपको सिर्फ सेल्फी में टेन एटी पी मिलता है, इसके ऊपर नहीं मिलता है। और ऊपर देते तो थोड़ा सा बेटर रहता है, बट दोनों में ही ये चीज़ नहीं है तो हम इसको निगलेक्ट करते हैं। तो ओवरऑल कैमरा की बात करूँ तो अगर आप O I S E I S को थोड़ा सा ध्यान में रखते हैं तो आपको वन प्लस में मेन कैमरा में भी और उसके जो अदर कैमरा लेंसेज हैं उसमें भी और सेल्फी में भी ओ I S या ई I S तो मिलता ही है। बट अगर हम Mi 10 की बात करें तो यहाँ पर आपको सिर्फ मेन कैमरा में इसका ओ I S और ई I S मिलता है, अदर कैमरा में आपको ऐसा कोई ऑप्शन नहीं मिलता है। बाकी के अदर फंक्शन की हम बात करें तो Mi 10 का में काफ़ी ज़्यादा फंक्शंस दिए गए हैं, फिर वो चाहे लाइव एक्सपोजर एडिट करना हो, वैसे तो आपको वन प्लस में ही मिल जाता है, बट वन प्लस में इतना एडवांस नहीं है जितना Mi 10 में। तो अगर मैं ओवरऑल देखूं तो Mi 10 का कैमरा थोड़ा सा मुझे एडवांस लगा in terms of one plus eight pro से। तो चलिए अब बात कर लेते हैं दोनों फ़ोनों के प्रोसेसर की। जी हाँ, दोनों ही फ़ोनों में आपको Snapdragon का सबसे लेटेस्ट 865 processor मिल जाता है, बट दोनों में क्या डिफरेंस आता है वो मैं आपको बता देता हूँ। जहाँ पर आपको Mi 10 इंडिया में 5G support के साथ आता है, जबकि आपको one plus eight pro five G support के साथ नहीं आता है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर आपको Mi 10 वाईफाई 6 के साथ आता है। और इसमें एक और चीज़ है कि आप तीनों नेटवर्क, फिर वो चाहे वाईफाई के दोनों बैंडविड्थ हो और आपके मोबाइल नेटवर्क, तीनों को एक साथ यूज़ कर सकते हैं किसी भी टाइम पे, जिससे आपकी अगर गेमिंग खेलते हैं तो लेटेंसी में भी काफ़ी इंप्रूवमेंट आएगा, या कुछ वीडियो देखते हैं या कुछ भी करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगा, क्योंकि तीनों का नेटवर्क यूज़ होगा तो आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट मिल जाएगा आपकी इंटरनेट में। तो अगर प्रोसेसिंग की बात करूँ तो डेफिनेटली आपको Mi 10 ज़्यादा बेटर प्रोसेसर मिलता है, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा benchmark score किया है और यहाँ तक कि कैमरा स्कोर भी काफ़ी ज़्यादा बेटर है। यहाँ पर आपको one plus eight pro में चार हज़ार पाँच सौ एम एच की एक अच्छी खासी Battery मिल जाती है तीस वॉट के फास्ट चार्जिंग के साथ, और यहाँ तक कि आपको Wireless Charging भी मिल जाएगी। अगर हम दूसरी तरफ देखें Mi 10 में भी, तो यहाँ पर आपको जो Battery कैपेसिटी मिलती है वो मिलती है चार हज़ार सात सौ अस्सी एम एच की, और यहाँ पर भी आपको तीस वॉट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, और यहाँ तक कि आपको तीस वॉट की फास्ट चार्जिंग वायरलेस में भी मिल जाती है। जी हाँ, दोनों ही फ़ोन इस टाइम पे वायरलेस टेक्नोलॉजी सपोर्ट करते हैं तीस वॉट की, but advantage Mi 10 के पास ये है कि वो रिवर्स Wireless Charging भी सपोर्ट करता है टेन वॉट की। और दोनों ही फ़ोनों में आपको सारे सेंसर्स मिल जाएंगे, उस बात की कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बट यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, यहाँ पर इंडियन वर्जन जो है Mi 10 उसमें आपको एन एफ सी सपोर्ट मिलता है, जबकि एम आई के दूसरे फ़ोनों में एन एफ सी सपोर्ट नहीं मिलता था, बट इस टाइम पे मिलता है। और यहाँ पर Mi 10 में लेटेस्ट ब्लूटूथ है 5.1, जिससे आप चाहें तो जो आपके पास अगर टी डब्ल्यू एस, फिर चाहे वो एम आई के ही टी डब्ल्यू एस है, वैसे मैं आपको बता दूं मैंने अपनी साइट पे टी डब्ल्यू एस का रिव्यू किया है, तो आप जाके देख सकते हैं अगर वो आपको देखना है तो। और यहाँ पर Mi 10 में भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट किया है, क्योंकि यहाँ पर इसके जो स्पीकर्स हैं दोनों साइड पे काफ़ी अच्छे हैं। अगर आप इनको रोटेट करते हैं फ़ोन को तो वो ऑटोमेटिकली स्विच हो जाते हैं लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट, बट ऐसा कुछ वन प्लस एट में ऐसा कुछ नहीं दिया गया है, या किसी और फ़ोन में, यहाँ तक कि एप्पल के फ़ोन में भी ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो ये आपके पास एक अच्छा खासा एडवांटेज है।
तो ओवरऑल कहूँ तो Mi 10 काफ़ी अच्छा flagship डिवाइस है। इसकी जो प्राइस है तकरीबन पचास हज़ार रुपये की है। बट यहाँ पर अगर हम Oneplus 8 Pro की बात करें तो यहाँ पर आपको ये तकरीबन चौवन से पचपन हज़ार रुपये का मिल जाता है। बट इस टाइम पे अगर आप Mi 10 ऑर्डर करते हैं तो आपको तीन हज़ार रुपये ऑफ मिल जाएंगे HDFC बैंक की तरफ, और आपको पावर बैंक भी मिल जाएगा दो से ढाई हज़ार रुपये का दस हज़ार एम एच का। तो इस टाइम पर अगर आप ये डील करते हैं, प्री बुक करते हैं, तो आपको काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज मिल जाएगा। यहाँ तक कि आपको ये सिर्फ पैंतालीस हज़ार के प्राइस रेंज में ही मिल जाएगा। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन मेरे ख्याल से Mi 10 है अगर आप चालीस से पैंतालीस हज़ार रुपये के बीच में कोई फ़ोन परचेस कर रहे हैं तो। या अगर आप, अ, आईफोन का SE भी परचेस करने की सोच रहे थे जो कि तकरीबन चालीस हज़ार के आसपास का ही पड़ता है, तो आप उससे बेटर है कि आप Mi 10 परचेस कर लीजिए। आपको कैमरा भी अच्छा मिलेगा, प्रोसेसिंग भी काफ़ी अच्छी मिलेगी, ओवरऑल आपको एक अच्छा खासा पैकेज मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को कीजिए लाइक, कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना ओपिनियन बताइएगा। और अगर आपको इस वीडियो से कुछ पूछना है या अगर मेरे से कुछ छूट गया है तो वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई दूंगा। और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर कर दीजिएगा। तो thank you for watching my video. I am Saurabh from Tech Me Technically.